गुड मॉर्निंग क्लास। मैं आशा करती हूँ कि सभी बच्चे स्वस्थ होंगे। तो आइए बच्चों, हम लोग स्वास्थ्य को ध्यान में रखते हुए पढ़ने के लिए आगे बढ़ेंगे। तो सभी बच्चे अपना HINDI बुक निकालेंगे और पेज नंबर 47 खोलेंगे। चैप्टर एट, टॉपिक है मेमना और भेड़िया। तो सभी पेज नंबर 47 खोलेंगे। यहाँ शब्दार्थ है, इसे हम लोग दोहराएंगे। हम लोग पहले के क्लास में मेमना और भेड़िया कविता को पढ़े, समझे और आज हम लोग आगे बढ़ते हैं शब्दार्थ की ओर। तो ये शब्दार्थ है, सभी बच्चे अपने क्लास वर्क कॉपी में ज़रूर लिखे होंगे और इसे सभी याद करेंगे। मेमना बकरी का बच्चा, राह रास्ता मार्ग, भय डर, गल जाना दुबक कर जाना, सटकना धीरे से भाग जाना, घड़ी समय वक्त, वीर बहादुर, ललकारना चुनौती देना, दो हाथ मिलाना, लड़ना, झापड़ थप्पड़ तमाचा, कनपट्टी झाड़ना कनपट्टी पर मारना, दो मारना गिरा देना, ताना देना चुभने वाली बात कहना, बेघत खराब। मेमना बकरी का बच्चा, राह रास्ता मार्ग, भय डर, गल जाना दुबक कर जाना, सटकना धीरे से भाग जाना, घड़ी समय वक्त, वीर बहादुर, ललकारना चुनौती देना, दो हाथ मिलाना, लड़ना, झापड़ थप्पड़ तमाचा, कनपट्टी झाड़ना कनपट्टी पर मारना, दे मारना गिरा देना, ताना देना चुभने वाली बात कहना, बेघत खराब। फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं मौखिक क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर वन, मेमना कहाँ फुदक फुदक कर नाच रहा था? उत्तर है मेमना छत के ऊपर फुदक फुदक कर नाच रहा था। दूसरा नंबर, राह पकड़े कौन चला जा रहा था? उत्तर है राह पकड़े भेड़िया चला जा रहा था। तीसरा नंबर, भेड़िया किसके भय से गला जा रहा था?
उत्तर है, भेड़िया कुत्तों के भय से गला जा रहा था। चौथा नंबर, मेमने ने किसे ताना दिया? उत्तर है, मेमने ने भेड़िया को ताना दिया। फिर हम लोग लिखित क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। तो सभी बच्चे लिखित क्वेश्चन को अपने क्लास वर्क कॉपी पर ज़रूर लिखे हैं, उसे अभी आप लोग निकालेंगे। तो ये लिखित क्वेश्चन आप लोग अपने कॉपी पर ज़रूर लिखे हैं, तो हम लोग एक साथ इसे एक बार दोहराते हैं। लिखित क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक, राह पकड़े जा रहे भेड़िए की दशा का वर्णन करो। राह पकड़े जा रहे भेड़िए की दशा का वर्णन करो। इसका उत्तर है, राह पर चला जा रहा भेड़िया कुत्तों के डर से डरा और सहमा हुआ चल रहा था। इसका उत्तर है, राह पर चला जा रहा भेड़िया कुत्तों के डर से डरा और सहमा हुआ चल रहा था। दूसरा नंबर, मेमने ने भेड़िए को क्या ताना दिया? दूसरा नंबर, मेमने ने भेड़िए को क्या ताना दिया? उत्तर है, मेमने ने भेड़िए को ताना देते हुए कहा, बहादुर नाना, चोरी चोरी कहाँ भागे जा रहे हो? मेमने ने भेड़िए को ताना देते हुए कहा, बहादुर नाना, चोरी चोरी कहाँ भागे जा रहे हो? तीसरा नंबर, भेड़िए ने मेमने के ताने का जवाब किस प्रकार दिया? भेड़िए ने मेमने के ताने का जवाब किस प्रकार दिया? उत्तर है, भेड़िए ने मेमने को जवाब दिया कि इस समय तुम छत पर खड़े होकर ताकतवर बन रहे हो, छत के सहारे तुम वीर बन रहे हो। फिर से भेड़िए ने मेमने को जवाब दिया कि इस समय तुम छत पर खड़े होकर ताकतवर बन रहे हो, छत के सहारे तुम वीर बन रहे हो। ये जितने भी लिखित क्वेश्चन आंसर है सभी इसे याद करेंगे।
फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं यहाँ पर क्वेश्चन नंबर का। क्वेश्चन नंबर का में है, सही वाक्य के सामने सही और गलत वाक्य के सामने गलत के निशान लगाइए। तो यहाँ क्वेश्चन नंबर वन है, मेमना होशियार और बहादुर था, ये सही आंसर है। दूसरा नंबर, भेड़िया खूंखार जानवर होता है, ये सही आंसर है। भेड़िया कुत्तों के डर से सहमे हुए चल रहा था, ये सही आंसर है। उसके बाद में है ये चौथा नंबर, भेड़िया छत पर चढ़ गया, ये गलत है। पांचवा नंबर, बुद्धिशाली की जीत होती है, ये सही है। आज के लिए इस पाठ को हम लोग इतना ही पढ़ते हैं। फिर मैं आगे फिर से एक बार मैं दोहरा रही हूँ हाफ ईयरली एग्जाम का सिलेबस। तो सभी खोलेंगे ये विषय सूची, यहाँ आप लोगों के लिए हाफ ईयरली एग्जाम का सिलेबस है। फिर से एक बार मैं इसे बता रही हूँ। चैप्टर वन आगे बढ़ते जाएंगे। चैप्टर टू ईमानदार रामू। चैप्टर फोर एकता में बल। चैप्टर सेवन राष्ट्रपिता महात्मा गांधी। चैप्टर एट मेमना और भेड़िया। और गिनती है एक से तीस तक। ये HINDI में अक्षर गिनती है, इसे अक्षर और अंक दोनों में लिखने के लिए और पढ़ने के लिए सीखेंगे। यह हाफ ईयरली एग्जाम का सिलेबस है, जब सभी इसे अच्छी तरह से प्रिपेयर करेंगे। धन्यवाद।